भोटा का दौरा और डेरा में निवास, आठ से नौ मई उन्नीस सौ उनचास। आज इतवार की सुबह के सात बजे अपनी प्लाईमथ कार में डेरा से हुजूर महाराज सरदार बहादुर साहिब, भाई शादी, मैं और साहिबजादा सरदार बचन सिंह एक नौकर के साथ जालंधर पहुँचे। जालंधर में सरदार भगत सिंह की कोठी से मिले मैदान में बहुत सी संगत जमा थी। वहाँ छोटा सा सत्संग देकर नौ बजे के बाद होशियारपुर को रवाना हुए और सीधे लब्बू राम के मकान पर पहुँचे। वहाँ हजारों आदमी औरतें इंतजार में खड़े थे, इसलिए हुजूर सरदार बहादुर साहिब तो उनको सत्संग सुनाने में व्यस्त हो गए और मैं कार लेकर doctor Shankar Singh, manager lorry service के पास हरियाणा के अड्डे पर गया। कार्यक्रम यह था कि हमारी अपनी कार होशियारपुर रहे और हम किराए की टैक्सी में बाकी सफ़र करें। एक लॉरी किराए पर होशियारपुर से लाउडस्पीकरों, सेवकों और पाठियों के लिए बुक की गई थी, जो सारे सफ़र में हमारे साथ रही। उस लॉरी में लाउडस्पीकर और सेवक सब आठ मई की सुबह को होशियारपुर से सात बजे सुबह चलकर हरोली को रवाना हो गए थे, ताकि हमारे वहां पहुंचने से पहले सत्संग सुनाने के लिए लाउडस्पीकर लगा लिए जाएं। अड्डे पर जाकर डॉक्टर साहिब को साथ लेकर देखा कि जो कार हमारे लिए जानी है वह अभी ठीक हो रही है। इसमें अपनी कार का सारा सामान रखवाया और अपनी कार को मोटर गैराज में दे दिया। वहां पेट्रोल डलवाया तो उस समय धर्मानी साहिबान बाप और बेटा एक दो पुरुषों के साथ अड्डे पर ही स्टेशन वैगन लेकर आ पहुंचे। सत्संग खत्म होने पर वे भाई लब्बू राम जी के मकान से हुजूर सरदार बहादुर साहिब को लेकर आ गए और कार भी तैयार हो गई। डॉक्टर साहिब को भी हमारे साथ ही जाना था। प्रोग्राम यह था कि होशियारपुर से पहले हरोली जाएं और वहां सत्संग देकर खाना खाकर ऊना होते हुए काली सिंघी गांव में पाँच सात मिनट बीबी शिव देवी को दर्शन देकर दियाड़ा जाएं, जो ऊना से कोई चौदह मील होगा, और वहां रात रुककर सुबह का सत्संग देकर सीधे भोटा जाएं। होशियारपुर से दोनों कारें रवाना होकर ऊना की तरफ चली। मैं स्टेशन वैगन में था, हुजूर टैक्सी शेवरले में थे। वह कार हमसे आगे थी। रास्ते में जगह जगह गांव के सामने सड़क पर सत्संगी मौजूद थे।
उनसे मिलते हुए बनखंडी की पहाड़ी को पार करके ऊना से इधर पंडोगा और भरसाली की संगत के दर्शन किए। स्लो के करीब से दाएँ हाथ को एक कच्ची सड़क ऊना से हरोली के रास्ते जेजो दोआबा को जाती है। उस सड़क पर हमारी लॉरी लाउडस्पीकर छोड़कर वापस आकर हमारे इंतजार में खड़ी थी। उसमें कालू दी बड़ वाली बीबी धर्मदेवी भी मौजूद थी। लॉरी को आगे रखकर हम उस कच्ची सड़क पर रवाना हो गए। दो मील के करीब आगे जाकर पटवारी नौरंग सिंह जी का निवास स्थान आ गया। वह और उनकी धर्मपत्नी बहुत सी संगत के साथ वहाँ मौजूद थे। उस मकान और उसके सहन में बहुत ठंडक थी और ठंडी हवा चल रही थी। मकान के सामने बड़ा लंबा चौड़ा चबूतरा था, जिसमें चार पाँच बड़ के बड़े बड़े दरख्त थे, जो सारे मकान और सहन को खूब ठंडा कर रहे थे। हालाँकि बारह बजे दोपहर की सख्त गर्मी और धूप का वक्त था। पास ही कुआँ था। उसका पानी बड़ा ठंडा लगा, खासकर हमें, क्योंकि गर्मी में सफर करके आए थे। वहाँ पाँच सात मिनट रुककर आगे चले। रास्ते में कई चो यानी खुश्क रेत वाले नाले और कई जगह पत्थर आए। एक दो जगह गाड़ियों के पहिए रेत में धंस गए और धकेल कर गाड़ियों को निकाला। एक जगह पत्थर इतने थे कि टैक्सी कार उनमें धंस गई और मुश्किल से निकाली, मगर लॉरी ऊँची थी, वह आराम से निश्चित स्थान पर पहुँच गई। कार और स्टेशन वैगन से उतरकर देखा तो पहाड़ की तलहटी में पक्के घरों वाला हरोली का गाँव बिल्कुल मौजूदा जमाने जैसा पाया। ईंट और सीमेंट के बने सब घर बड़े बड़े और हवादार थे। लाहौर और अमृतसर के मकानों की तरह हर घर में पानी का नलका लगा हुआ था और पक्के सीमेंट की नालियाँ बाजार में थी। बाजार डलहौजी के सदर बाजार की तरह ढलान वाली सतह पर था। हमें नीचे से ऊपर तक चढ़ना पड़ा। बड़ी दूर तक मकान बने हुए थे। पत्थरों का पक्का फर्श और एक सिरे पर गहरी नाली, इस तरह के बने पक्के मकान नजर आए। हम लाला गुजरमल सूद के मकान में जाकर ठहरे। यह गाँव लाला जोधामल का है और उन्होंने अपने गाँव को खूब उदारता से रुपया खर्च करके शहरों की तरह बना दिया है। गर्मी भी लाहौर, अमृतसर के शहरों से कम थी, मगर पंखा चलाने की जरूरत थी। दोपहर के दो बजे थे, वहाँ खाना खाया और उसके बाद सत्संग हुआ।
सत्संग करके फिर समा में से होकर ऊना आए। समा में पानी बहुत कम था, मगर रेत में कार धसी जाती थी। ऊना से गुजरकर बाएं हाथ को कच्ची सड़क से होकर तीन मील के करीब चलकर हम काली सिंघी पहुंचे। वहां गांव से बाहर बड़ा पुख्ता सत्संग घर ऊंची जगह बना हुआ है, जिसमें हजारों आदमी बैठकर सत्संग सुन सकते हैं। वहां थोड़ी देर रुककर हुजूर बीबी शिवदेवी के घर गए, जो वहां से बहुत ऊंचाई पर बना है। फिर वहां से कारों और लॉरियों में सवार होकर दयाड़ा चले गए। चहेड़ू से डेढ़ मील इधर एक कच्चा रास्ता दाएं हाथ को जाता है। वहां से तीन चार मील पर दयाड़ा है, मगर रास्ते में कार चढ़ाई उतराई करके बंद हो गई और सिर्फ स्टेशन वैगन मंजिल तक पहुंची। कार को रास्ते में छोड़ना पड़ा। लॉरी रात को नौ बजे पहुंची। उसमें लाउडस्पीकर थे, इसलिए सत्संग ना हो सका। बहुत से लोग आकर जमा हो रहे हैं। दूसरे दिन सुबह के आठ बजे सत्संग शुरू हुआ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब का शब्द पढ़ा गया। इसके बाद तुलसीकृत रामचरित मानस में से नाम की महिमा पढ़कर सरदार राम सिंह चलेट निवासी ने व्याख्या की। गुसाई जी ने नाम को ब्रह्म और राम से बड़ा बयान किया है, जो हर एक हिंदू भाई के पढ़ने के लायक है। गुसाई जी की ब्रह्म और राम की तुलना ध्यान देने योग्य है। वहां से ग्यारह बजे चलकर करीब के गांव धुसाड़ा भी गए। लॉरी को सीधा ऊना की तरफ रवाना कर दिया। धुसाड़ा में कार निश्चित स्थान तक ना जा सकी। हुजूर को पैदल ऊपर चढ़ना पड़ा। कार चो में खड़ी कर दी गई। आखिरकार चो में से फिर मोटर कारों को धकेलते हुए आगे ऊना की तरफ चल पड़े, क्योंकि दूसरी टैक्सी भी मरम्मत होकर चल पड़ी थी, मगर उसको ऊना छोड़ना पड़ा। ऊना की सड़क पर दो तीन मिनट ठहर कर भोटा को रवाना हुए। रास्ते में पत्थर थे, सख्त धूप थी और सड़क भी खराब थी। स्टेशन वैगन और लॉरी में बड़े सख्त धक्के लगते रहे। रामतलाई करीब तीन हजार फुट ऊंची पहली जगह है, जहां धूप और गर्मी से कुछ आराम मालूम होता है। वहां संगत जमा थी। उससे आगे उतराई है और फिर बड़सर थाना आता है, जो करीब चार हजार फुट की ऊंचाई पर है। वहां से शरीर को गर्मी और गर्म हवा से छुटकारा मिलना शुरू होता है। वहां पांच सात मिनट ठहरे।
आगे लठियानी में संगत जमा थी और बाजा बज रहा था। आगे बनी बग्गी के पास से गुजरकर शाम के पांच बजे भोटा आ गए। भोटा में न गर्मी है न सर्दी। अगर दोपहर को हवा बंद हो तो जरा घाम सी यानी गर्मी सी मालूम होती है और धूप में चलना भी बुरा मालूम होता है। नहीं तो कमरे में तो हर वक्त आराम रहता है और रात को बरामदे में या बाहर खुले मैदान में बड़ा सुहावना मौसम होता है। हम पहुंचे तो संगत पहले से ही जमा थी। हुजूर ने सत्संग शुरू कर दिया, हालांकि गर्मी से थके, प्यासे और हिचकोले खाते आए थे। मैं सामान रखवाने में व्यस्त रहा। भोटा में सुबह शाम दो दफा सत्संग होता है। 12 मई उन्नीस सौ उनचास। कल 11 मई की शाम को तुलसीकृत रामचरितमानस में से वही विषय लिया गया कि ब्रह्म और राम से नाम बड़ा है। आज कुल आठ सौ पिचासी स्त्री पुरुषों को नाम दिया गया। भोटा में रस भरी की झाड़ियां मैंने पहली दफा देखी। उनको ना तो पानी देने की जरूरत है, ना उन्हें चौपाए खाते हैं। उनसे बाढ़ का काम भी लिया जा सकता है और कहते हैं कि बारह माह फल आता रहता है। अभी रसभरी का रंग हरा था, पीला नहीं हुआ। अंजीरें भी देखी, आम और चीड़ के वृक्ष भी बहुत थे। तेरह मई उन्नीस सौ उनचास। आज एक पढ़े लिखे जवान सत्संगी ने बताया कि उनके गांव में एक सत्संगियों का खानदान है। सब के सब बड़े प्रेमी हैं। उनकी छोटी सी लड़की ने कभी हुजूर महाराज जी के दर्शन नहीं किए थे, मगर चूंकि लड़की पवित्र हृदय थी, उसको यकायक उनके दर्शन अंतर में होने लगे और सरदार बहादुर साहिब के भी दर्शन हुए। और दोनों में लड़की ने यह फर्क बताया कि हुजूर महाराज जी की दाढ़ी नीचे से दो भागों में फैली हुई थी और सरदार बहादुर साहिब की दाढ़ी नीचे से फैली हुई नहीं थी। मालिक अपने भक्तों का काम खुद करने आता है। उनकी भैंस गुम हो गई तो उस लड़की ने कहा, देखो हुजूर महाराज जी खुद भैंस को हाँकते हुए लिए आ रहे हैं। मां को भैंस तो दिखाई दी, मगर हुजूर का सूक्ष्म स्वरूप नजर न आ सका। इसी तरह सरदार बचन सिंह साहिब ने बताया कि एक दफा हुजूर महाराज जी किसी शहर के बाजार से गुजरे। वहां लोग गरीबों को रोटियां और दाल बांट रहे थे। हुजूर ने कहा कि यह क्यों कर रहे हैं? लोगों ने कहा कि फलां सेठ साहिब मर गए थे, आज उनकी बरसी है, इसलिए उनकी रूह को फायदा पहुंचाने के लिए उनके बेटों की तरफ से दान पुण्य हो रहा है।
वह सेठ साहिब हुजूर महाराज जी के वाकिफ थे और उनसे हुजूर का बर्तावा यानी व्यवहार था। संतन स्यों मेरी लेवा देवी, संतन स्यों बिहारा। जब हजूर अपने स्थान पर वापस आए तो जिक्र चला। एक बीबी जो अभ्यासिन थी बोल उठी, हुजूर उसका जन्म तो इसी शहर में एक बड़े ही निर्धन घराने में हुआ है। क्या ही अच्छा होता कि यही अनाज उसकी मां को दे देते ताकि वह पेट भर खाना तो खा लेते। इस पर हुजूर ने फरमाया, चुप, यह भेद जाहिर मत कर, उसके बेटों की बेइज्जती होगी। अब देखिए कि उस सेठ को हुजूर के साथ बर्तावा और लेन देन होने के कारण मनुष्य जन्म तो मिल गया, मगर चूंकि उसने अमीरी के जमाने में दान पुण्य परोपकार नहीं किया था, इसलिए उसको गरीबों के यहाँ जन्म मिला। अब उसके पिछले जन्म की दौलत उसके किस काम की? अगर पिछले जन्म की दौलत से दान पुण्य करता तो अब के फिर अमीरी भोगता। जैसा बो वैसा काटो। जिस नाम को गुसाई तुलसीदास जी ने रामचरितमानस के आरंभ में ब्रह्म और राम दोनों से बड़ा बयान किया है, वह वर्णात्मक नाम नहीं जो लिखने पढ़ने में आ सके। जैसे राम राम का जपना या गीता, जपुजी, विष्णु सहस्रनाम का जाप करना या radhasoami का जाप करना या वाहेगुरु या गायत्री मंत्र का जाप करना, ये सब शुभ कर्म हैं, मगर इनका फल जन्म मरण से छुटकारा नहीं दिलाता। जो नाम ब्रह्म और राम से बड़ा कहा गया है वह नाद या आकाशवाणी है और वही राम है जो सर्वव्यापी है और घट घट में मौजूद है, लेकिन गुरु के बिना उस नाम का पता नहीं लगता। 14 मई उन्नीस सौ उनचास। आज भोटा से स्टेशन वैगन में हमीरपुर की तरफ सुबह के सात आठ बजे के बीच रवाना हुए। हमारे पीछे पीछे लॉरी थी। अठारह आदमी लाउडस्पीकर के साथ आ रहे थे। रास्ते में तीन बड़ी बड़ी खड्डें आई, यानी दो ऊंचे पहाड़ों के बीच नीची जगह में थोड़ा पानी मैदान में बहता था। पहले तो कार को नीचे उतरना, फिर पत्थरों में चलना, फिर एकदम बहुत ऊंचाई पर चढ़ना पड़ता था। पहली खड्ड में ही स्टेशन वैगन ऊंचाई पर चढ़ती हुई नीचे फिसली। ड्राइवर होशियार था, उसने हिम्मत करके सवारियों को उतारकर वैगन पार की। फिर दो खड्ड और पार हो गईं। हमीरपुर बड़ी हरी भरी पानी वाली जगह है, हालांकि छोटा सा शहर है जिसमें एक ही बाजार है, मगर लोग खुशहाल मालूम होते हैं।
सबसे पहले अस्पताल, फिर बाजार, फिर हाई स्कूल से गुजरे। वहां भी संगत जमा थी। कुछ मिनट ठहर कर शहर नादौन की तरफ रवाना हुए। हमारा ख्याल था कि शहर नादौन में सत्संग करना है, मगर असल में नादौन से तीन चार मील इधर चनियों की हटियां सड़क से तीन मील बाएं को आती हैं। वह रास्ता लॉरी या कार के लिए बहुत मुश्किल था। लॉरी काफी टूट गई और कार को भी नुकसान हुआ। वहां बीरबल वैद्य जी का मकान नजर आया और सौ एक सौ पचास आदमी औरतें सत्संग सुनने का इंतजार कर रहे थे। लाउडस्पीकर लगाकर सत्संग सुनाया। खाना खाया और पांच सात स्त्री पुरुषों को नाम भी दिया और नादौन की तरफ रवाना हुए। हमीरपुर से नादौन तक बड़ा हरा भरा लहलहाता सा इलाका है। धान की हरी भरी कोपलें बड़ी खूबसूरत दिखाई दी। उनके आसपास आमों के वृक्ष मानो एक स्वर्ग के बाग का नमूना था। किसी वक्त राजा नादौन के अधीन पठानकोट से लेकर हमीरपुर तक का इलाका था। अब तो सिर्फ पंद्रह पट्टे बतौर जागीर हैं। शहर नादौन ब्यास नदी के किनारे पर बसा हुआ है। उसके आगे रास्ता पत्थरों में से जाता है और ऐसा हरा भरा नहीं है। ब्यास नदी की सूखी तह के पत्थरों में से कई दफा गुजरे और टिक्कर गांव से कुछ मील इधर नदी को छोड़ दिया। यह बहुत ही ऊंचा नीचा पहाड़ी रास्ता है, कारों के लिए ठीक नहीं है। टिक्कर और परागपुर के बीच बड़ी चौड़ी खड्ड है। परागपुर का रास्ता बड़ा ऊंचा है, वहां बहुत से सत्संगी आदमी और औरतें मौजूद थे। उनसे मिलकर आगे ज्वार की तरफ चले। ज्वार में भी संगत जमा थी। वहां आधा घंटा सत्संग हुआ। ज्वार से नीचे हड़ियां, हड़ियां से नीचे कोठेड़ा, कोठेड़ा से नीचे अंब और अंब से आगे मुबारकपुर आता है। मुबारकपुर होशियारपुर भरवाई रोड पर बसा है। कालूदी बढ़ जाएं तो मुबारकपुर रास्ते में आएगा। फिर मुबारकपुर से आगे गगरेट में भी सत्संग हुआ और शाम को छह बजे के बाद होशियारपुर आ पहुंचे। वहां अपनी कार में सामान रखकर रात के आठ बजे जालंधर आए। वहां कुछ देर रुककर नौ बजे डेरा आ गए। हुजूर महाराज सरदार बहादुर साहिब ने भोटा में और दूसरे सत्संगों में यह दस्तूर रखा कि सत्संग की वाणी पढ़ने से पहले लोगों को जबानी बताया जाए कि संतमत है क्या। उनके वचन के अनुसार दुनिया में हर एक इंसान सुख की तलाश कर रहा है।
मगर तलाश करने पर भी किसी को आज तक इस स्थूल दुनिया में सुख प्राप्त नहीं हुआ, क्योंकि जहां जो चीज ना हो वहां उसकी तलाश करना समय को खराब करना है। इस दुनिया में सुख नहीं। इंसान का शरीर कुल ब्रह्मांड का नमूना है, इसलिए इसको नर नारायणी देह या अशरफुल मखलूकात यानी सबसे उत्तम योनि कहा गया है। और पीपा जी ने यह भी कहा है, जो ब्रह्मंडे सोई पिंडे, जो खोजै सो पावे। इस शरीर के अंदर सारी सृष्टि, सूक्ष्म कारण और रूहानी देश मौजूद हैं। यही नहीं बल्कि सारी रचना का मालिक इंसान के शरीर में मौजूद है। जिसे उसे मिलना हो अपने शरीर में तलाश करे। अब सवाल पैदा हुआ कि शरीर के कौन से हिस्से में परमात्मा को तलाश करना चाहिए। इसका जवाब यह है कि शरीर के दो हिस्से हैं, एक आंखों के नीचे और दूसरा आंखों के ऊपर। निचले हिस्से में नौ दरवाजे हैं, जैसे गीता और हिंदू शास्त्रों में भी आया है। ये नौ दरवाजे इस स्थूल दुनिया से संबंध जोड़ने के लिए हैं। जिसने इस दुनिया को ना देखना हो उसको आंखों की क्या जरूरत, जिसे इस दुनिया की बातों को ना सुनना हो उसे कानों की क्या जरूरत, जिसे दुनिया की बातों का जवाब ना देना हो उसको जबान की क्या जरूरत। इसी तरह हाथ, पांव, नाक और अन्य इंद्रियों का हाल है। जिसे इस दुनिया से संबंध नहीं रखना उसको इन अंगों की जरूरत नहीं। मतलब यह है कि आंखों के नीचे का हिस्सा इंसानी शरीर का स्थूल सृष्टि में कामकाज करने के लिए बनाया गया है और आंखों के ऊपर का हिस्सा वह है जिसमें से ब्रह्मांड और रूहानी देशों का रास्ता है। अब इंसान का ध्यान हमेशा नौ दरवाजों में ही भटकता रहता है। इसको चाहिए कि किसी न किसी तरह अपना ध्यान इस निचले हिस्से में से खींचकर आंखों से ऊपर ले जाए, जिसके लिए सिमरन और गुरु का ध्यान जरूरी है। जब सारा जिस्म आंखों से नीचे नीचे खाली हो जाएगा तब वह सोया हुआ मालूम होगा और सारा ध्यान आंखों से ऊपर जाकर रोशनी को देखेगा और वहां से नाद शुरू होगा, जो रूहानी देशों को जाने का एकमात्र रास्ता है। जैसे इस स्थूल देश में सुख तलाश करो तो नहीं मिलता, वैसे ही उन देशों में दुख तलाश करो तो नहीं मिलता। डेरा में जो कुआं है उसका पानी गर्मी के मौसम में संगत ज्यादा होने के कारण गंदला आया करता था। इसलिए अप्रैल के मासिक सत्संग के खत्म होने के बाद कुएं में बोरिंग करवाकर नाल लगाने का प्रबंध किया गया।
नाल यानी पाइप अर्थात ट्यूब। इस महीने मई के मासिक सत्संग से एक दो रोज पहले नाल का काम खत्म हो गया। नाल बहुत ही नीचे तक गई है। वह 200 फुट से कम तो नहीं गई होगी। अब पानी भरपूर रहा करेगा। आगे के लिए सोचा गया है कि नाल में से पानी इंजन की सहायता से निकाला जाए तो बहुत पानी मिल जाएगा। ऑर्डर नई दिल्ली पंप इत्यादि के लिए भेजा जा चुका है और दो लोहे की हौदियाँ यानी हौज पहले सीमेंट की हौदियों यानी हौज के नीचे लगा दी गई हैं ताकि पानी हमेशा जमा रहे। 28 मई उन्नीस सौ उनचास। कल शाम को सत्संग में गुरु अर्जन साहिब का शब्द बिखै बन फीका त्याग री सखिए, नाम महारस पियो, बिन रस चाखे बुड गई सगली, सुखी न होवत जियो, मान महत ना सकत ही, काई साधा दासी थियो। लिया गया। लोगों का ख्याल है कि गुरु साहिब ने नाम के रस को महारस सिर्फ उदाहरण के तौर पर बयान किया है, बल्कि सच्चाई यह है कि धुनात्मक नाम की लज्जत दुनिया की सब लज्जतों से ज्यादा है और उस लज्जत को पाकर मन दुनिया की लज्जतों को छोड़ देता है। जब तक आंतरिक शब्द का आनंद मन को नहीं मिलता, वह दुनिया के भोग नहीं छोड़ता। सिवाय शब्द के रस के किसी और रस से मन काबू में नहीं आता। आज शनिवार को दो दफा सुबह और शाम सत्संग हुआ। गर्मी काफी थी। शाम को सत्संग में आंधी शुरू हुई, जो अभी नौ बजे रात तक मिट्टी उड़ा रही है। संगत इतनी ज्यादा थी कि सत्संग हॉल के बाहर का सारा पूर्वी सहन भर गया था। शब्द नाम निर्णय लिया गया। इतवार उनतीस मई को सुबह के नौ बजे के करीब सत्संग शुरू होगा। सात जून उन्नीस सौ उनचास। मंगलवार को डेरा से ढाई बजे कार में चलकर अमृतसर होते हुए तरन तारन की सड़क पर बाएं हाथ को तरन तारन से कोई पांच मील इधर गोहलवाड़ गांव में सत्संग करने गए। सत्संग गांव की आबादी में किया गया, जो सड़क से आधे मील की दूरी पर होगी। चांदनियां लगी हुई थी। पहले तो अंदाजा था कि दिन के एक बजे बहुत धूप और गर्मी होगी, मगर डेरा से रवाना होने के एक घंटा पहले आंधी के बाद बारिश शुरू हो गई, जिससे मौसम काफी सुहावना हो गया। रास्ते में भी बारिश हुई और हवा चलती रही।
मगर सफर में मौसम बरसात जैसा रहा। वहां पहुंचकर भी सत्संग के वक्त गर्मी नहीं थी। सबने आराम से सत्संग सुना। सत्संग से पहले हुजूर ने व्याख्या की कि सब धर्मों में मनुष्य शरीर कीमती माना गया है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में तो कहा गया है, इस देही को सिमरे देव, सो देही पज हर की सेव। परमात्मा का मिलना सिर्फ इंसानी शरीर में ही संभव है। देवी देवता भी चाहते हैं कि कब इंसानी शरीर मिले और कब गुरु से मिलकर भक्ति करके सतलोक पहुंचे। हम लोग ऐसे मूर्ख हैं कि देवताओं को अपने से बढ़कर मानते हैं और उनको पूजते हैं। देवता कौन है? जिन लोगों ने इस लोक में आकर अच्छे कर्म किए, वे सूक्ष्म लोकों में उनका फल भोग रहे हैं, उनको देवता कहते हैं। जब वे अपने अच्छे कर्मों का फल भोग लेंगे तो वे भी इस स्थूल दुनिया में जन्म लेंगे। ईसाई कहते हैं कि खुदा ने इंसान को अपनी शक्ल पर बनाया है। मुसलमान कहते हैं कि इंसान अशरफुल मखलूकात यानी सबसे श्रेष्ठ योनि है। हिंदू कहते हैं कि यह नर नारायणी देह है, क्योंकि जो ब्रह्मंडे सोई पिंडे, जो खोजै सो पावे। कुल मालिक ने इंसान के शरीर को कुल ब्रह्मांड का नमूना बनाया है। इसी से सारे ब्रह्मांड की खोज हो सकती है और चौरासी लाख योनियों में से निकलकर हमेशा के लिए कुल मालिक की गोद में जा सकते हैं, जहां से रूह पहले आई थी। अगर मनुष्य जन्म में यह काम ना किया और दुनिया के मोह में फंसकर दूसरे कामों में वक्त खो दिया तो फिर चौरासी का चक्कर तैयार है, क्योंकि मनुष्य जन्म चौरासी की पौड़ी का ऊपर का डंडा है। जो ऊपर के डंडे पर चढ़कर छलांग लगाकर पौड़ी को छोड़ गया, वह उस पौड़ी से छूट गया, वरना फिर पौड़ी से नीचे आ गिरेगा। इंसान कुछ कामनाएं तो इसी जन्म में ही पूरी कर लेता है, जो बाकी रह जाती हैं उनको पूरा करने के लिए उसको फिर से इस दुनिया में आना पड़ता है और धर्मराज उसको वही शरीर देता है जिसमें उसकी वे कामनाएं आसानी से पूरी हो जाएं। अगर किसी मनुष्य में क्रोध का अंग प्रबल रहा और मरते दम तक शांत नहीं हुआ तो धर्मराज ऐसा फजूल खर्च नहीं जो उसको इंसानी जामा दे दे, बल्कि उसको भेड़िया, शेर, चीता वगैरह का जन्म मिलेगा, जिससे उसका क्रोध बाहर निकलकर कम हो जाए।
जो भी काम हम दुनिया में करते हैं सब बेगार है। बेगार किसको कहते हैं? वह काम जिसमें इंसान को कोई मजदूरी ना मिले। वैसे ही इंसान सारी उम्र अपने शरीर, अपने बाल बच्चों के शरीर के पालन पोषण में खर्च कर देता है, या उसके अलावा देश और कौम की या दोस्तों की सेवा में जाया करता है। मरते वक्त कोई रिश्तेदार, कुटुंबी, कौम या देश इसके साथ नहीं जाता, बल्कि यह शरीर भी साथ नहीं जाता। तो फिर अगर मनुष्य जन्म इन चीजों को ही हासिल करने और संभालने में लग गया तो मानो जन्म व्यर्थ गया। हाँ, अगर साथ साथ जहां मौत के बाद जाना है वहां के लिए भी कुछ तोशा यानी सफर के लिए सामान तैयार कर लेता तो अच्छा था। और यही इंसानी जिंदगी का मकसद है, क्योंकि खुद खुदा इस शरीर में ब्रह्मांड के साथ मौजूद है और ऊपर से आवाजें दे रहा है, लेकिन हमारा ध्यान बाहर की तरफ है, हम उसकी आवाज को नहीं सुनते। वेदों में उस आवाज को नाद कहा गया है, बाइबल में वर्ड कहा गया है और मुसलमानों ने उसको कलमा कहा है। जबान से बोले जाने वाले लफ्ज कलमा नहीं, ये तो कलमे का स्थूल स्वरूप है। जिस कलमे को यह कलमा जाहिर करता है वह इंसान के अंदर है, उसको आवाज भी कहना ठीक नहीं। वह सबकी जान है और पूरे ब्रह्मांड को बनाने वाली शक्ति है। गुरु नानक साहिब ने उसको आद सच जुगाद सच कहा है और सेंट जॉन ने बाइबल में लिखा है कि शब्द आदि में था और आदि रचना शब्द ने ही की। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में उसको शब्द, हुक्म या गुरबानी कहा है। कई दफा देखने में आया है कि कोई सत्संगी बहुत दूर से आया है और हुजूर महाराज जी की कोठी के नीचे बारह दरी के थड़े पर अकेला बैठा हुआ उनके वियोग में चुपचाप रो रहा है और रो धोकर चला गया है। परौर का दौरा और डेरा में निवास, 12 जून उन्नीस सौ उनचास। आज सुबह आठ बजे डेरा से कार में हुजूर सरदार बहादुर साहिब, मैं, साहिबजादा बचन सिंह जी और भाई शादी एक नौकर के साथ परौर के लिए नहर के रास्ते जो रैया से माधोपुर तक है रवाना हुए। रास्ते में वंडाला घुमान की संगत के दर्शन करते हुए ग्यारह बजे के बाद पठानकोट पहुंचे। वहां लॉरियों के अड्डे के पास ही एक सत्संगी के मकान के सामने बाजार में संगत जमा थी। अब शरणार्थियों के पाकिस्तान से वापस आ जाने के कारण संगत ज्यादा हो गई है। वहां कुछ मिनट रुककर और पेट्रोल लेकर नूरपुर की तरफ चले।
नूरपुर का कस्बा सड़क के किनारे किनारे चढ़ाई पर एक मील तक फैला हुआ है। उसके परे कोटला आता है। कोटला से आगे शाहपुर से कांगड़ा की वादी का असली नज़ारा शुरू होता है, जिसके चारों तरफ पहाड़ और बीच में बड़ा मैदान है, जिसमें खड्ड बह रही है। पहाड़ों का यह दायरा पार करके दूसरा दायरा आ जाता है। इसी तरह परौर पहुंच जाते हैं। इस रास्ते में मिठाई की दुकानें तो बहुत आती हैं, मगर दूध दही की बहुत कमी है। पठानकोट से लेकर परौर तक कहीं भी किसी भी दुकान पर दही ना मिला और दूध भी शाहपुर आकर मिला। सब चीज़ें, कपड़ा, सब्जी, खरबूजे वगैरह पठानकोट से आते हैं। आम यहाँ का मेवा है, मगर सब दरख्त खाली नजर आ रहे हैं। इस साल पहाड़ में आम नहीं है। पहले हवलदार शेर सिंह के गांव कछेरी आए, जो कांगड़ा से दो मील पर है और सड़क से दो फरलांग है। वहां कुछ लोग सरदार बचित्र सिंह साहिब एडिशनल डिप्टी कमिश्नर के साथ जमा थे। वहां एक शब्द लिया गया और वहां से परौर शाम को चार बजे से पहले पहले आ गए। पानी पीकर और आराम करके शाम छह बजे सत्संग शुरू किया गया। सत्संग से पहले हुजूर महाराज जी ने संतमत की थोड़े से शब्दों में व्याख्या की कि सारी दुनिया सुख की तलाश में है, मगर कोई नहीं कह सकता कि उसको सुख मिल गया, क्योंकि जो चीज जहां है ही नहीं वह तलाश करने पर भी वहां नहीं मिलेगी। गुरु नानक देव जी ने भी फरमाया है, नानक दुखिया सब संसार। इसलिए इस संसार में सुख है ही नहीं और हो भी नहीं सकता, क्योंकि हर एक इंसान के पास तीन चीजें हैं, एक रूह, दूसरा मन, तीसरा शरीर। शरीर पांच तत्वों का बना है। जब तक ये तत्व अपने असल तत्वों में नहीं मिल जाते, इनको चैन नहीं, और ऐसा मौत होने पर ही होगा। शरीर के पीछे मन है, यह भी अपने असल को भूला हुआ है। जब तक यह भी ब्रह्मलोक में, जो इसका आदि यानी मूल है, नहीं समा जाता, तब तक इसको भी चैन नहीं। अपने देश को भूलकर दुनिया के भोगों और दुनिया की मोहब्बतों में सुख ढूंढता है, स्त्री से प्यार करता है, मगर कुछ दिन के बाद यह रस भी फीका पड़ जाता है। फिर बेटी बेटे, जायदादों, धन दौलत, हुकूमत, मान बढ़ाई में सुख तलाश करता है, ये भी फीके पड़ जाते हैं। इसलिए जब तक यह भ्रम में लीन नहीं हो जाता, यह भी दुखी है। आत्मा सतलोक से आई है, यह भी जब तक उलटकर अपने असली धाम में नहीं पहुंच जाती, इसको भी सुख नहीं।
संतमत कहता है कि अगर तुम्हें सुख चाहिए तो आंखों से ऊपर तलाश करो, जहां ब्रह्म और सतलोक का रास्ता है। आंखों से नीचे सुख नहीं है और आंखों से ऊपर दुख नहीं है। इसका तरीका यह है कि अपने ध्यान को आंखों के बीच में इकट्ठा करने का अभ्यास करो। जब सालों की मेहनत के बाद धीरे धीरे सारी चेतनता शरीर को खाली करके आंखों में आ जाएगी, तब समझो कि जड़ चेतन की गांठ खुल गई। उसके बाद वहां नाद सुनाई देता है। वह नाद या आवाज मन और रूह को अपने अपने देशों तक पहुंचाने का सीधा रास्ता है। इस व्याख्या के बाद श्री गुरु ग्रंथ साहिब का शब्द लिया गया। तेरह जून उन्नीस सौ उनचास। सुबह के नौ बजे और शाम को पाँच बजे दो सत्संग हुए। शाम के सत्संग में स्वामी जी की वाणी में से क्वार यानी आसोज का महीना लिया गया। इसके बाद सरदार राम सिंह चलेट वाले ने तुलसीकृत रामचरितमानस में से वह प्रसंग लिया जहां श्री रामचंद्र जी लंका पर विजय पाकर अयोध्या में वापस आते हैं और अयोध्या की प्रजा को उपदेश देते हैं। वह उपदेश हर एक मनुष्य के लिए है। पंडित लोग और दूसरे विद्वान रामचरितमानस तो पढ़ लेते हैं, मगर उसमें जो परमार्थी शिक्षा के कीमती खजाने भरे पड़े हैं, उनको ना तो समझते हैं और ना उन पर चलते हैं। रामचंद्र जी महाराज ने उन अयोध्या वासियों को बुलाकर फरमाया कि जो कुछ मैं कहता हूं उसको सुनो। वही मेरा प्यारा है जो मेरा आदेश मानता है। मेरा उपदेश यह है कि तुम्हारे बड़े भाग्य हैं जो तुमको मनुष्य शरीर मिल गया। यह शरीर देवताओं को भी मिलना मुश्किल है, ऐसा ही धर्म पुस्तकों में लिखा है। यह मनुष्य शरीर साधना का जरिया और मोक्ष का दरवाजा है। यानी इस मनुष्य शरीर में ही परमात्मा की प्राप्ति के लिए कोशिश हो सकती है और मुक्ति प्राप्त हो सकती है। देवी देवताओं के शरीर में यह प्राप्त नहीं हो सकता और जो मनुष्य शरीर को पाकर अपने परलोक को नहीं सुधारता, वह परलोक जाकर दुख पाता है और सिर पीट पीट कर पछताता है। दोष तो उसका अपना होता है, मगर वह काल, कर्म और ईश्वर को दोष देता है। सो परत्र दुख पावई, सिर धुनि धुनि पछताई, काल ही कर्म ही ईश्वर ही, मिथ्या दोष लगाई।
इस शरीर का उद्देश्य विषय भोगना नहीं है। इस शरीर का उद्देश्य स्वर्ग प्राप्त करना नहीं है, क्योंकि स्वर्ग नाशवान है और अंत में दुख देने वाला है। जो मनुष्य जन्म पाकर विषय भोग में मन लगाते हैं, वे अभागे लोग अमृत को त्याग कर जहर को चुनते हैं। उनको कभी कोई अक्लमंद नहीं कहेगा जो हीरे लाल छोड़कर रत्तियों को लेने में लगे हैं। हालाँकि आत्मा अविनाशी है, फिर भी वे लोग चौरासी लाख योनियों में भटकते रहते हैं और काल, कर्म और आदत के वश में होकर माया के जाल में फंसे रहते हैं। वह परमेश्वर बिना कारण सबका भला करता है, फिर उनको मनुष्य जन्म देता है। उनको समझना चाहिए कि उनको भवसागर पार करने के लिए मनुष्य की शरीर रूपी किश्ती मिल गई है और ईश्वर की दया हवा का काम कर रही है, जो किश्ती को समुद्र के पार धकेल देगी। जो ना तरे भव सागर नर समाज अस पाई, सो कृत निंदक मंदमती आत्माहन गति जाई। जो इंसानी शरीर को पाकर चौरासी लाख से पार नहीं जाता, वह आत्मघात करता है और दुर्गति को प्राप्त करता है। चौदह जून उन्नीस सौ उनचास। आज दो दफा सत्संग हुआ। हुजूर ने फरमाया कि इंसान को चाहिए कि मरने से पहले पहले अपने मन और रूह को इकट्ठा करके आँखों तक ले आए। अगर ऐसा नहीं करेगा तो मरते वक्त शरीर के अंदर सदगुरु या यमदूत तो उसे खींचेंगे और यह बार बार शरीर में ही जाना चाहेगा। इस खींचातानी में तकलीफ होगी, जैसे कोई चादर झाड़ियों में फंसी हुई है। अगर आहिस्ता आहिस्ता एक एक कांटे से चादर को निकाल लें तो चादर नहीं फटेगी। अगर चादर को एकदम जोर से खींचेंगे तो चादर तार तार हो जाएगी। यही हाल रूह का है, जो सारे शरीर के रोम रोम में फंसी हुई है। सिमरन करके हर एक रोम से आहिस्ता आहिस्ता रूह को निकालकर आँखों की तरफ लाओ, ताकि मरते वक्त तकलीफ ना हो। इसके बाद सरदार राम सिंह ने रामचरितमानस में से वह प्रसंग सुनाया कि जब रामचंद्र जी महाराज सीता की तलाश में जंगल में घूमते हुए पंपा सरोवर पहुँचे, जहाँ अनेक ऋषि मुनि तप कर रहे थे और वहाँ भीलनी शबरी की भी झोपड़ी थी। जब उन सबको श्री रामचंद्र जी के आने का पता चला तो सभी ने मकान लीपे पोते इस ख्याल से कि राम मेरे घर आएँगे।
कोई समझता था कि मैं बड़ा विद्वान हूँ। किसी को अपने तप का अभिमान होने के कारण विश्वास था कि मेरे यहाँ अवश्य आएँगे। भीलनी को उसके गुरु मतंग ऋषि ने कह रखा था कि जब रामचंद्र जी महाराज पंपा सरोवर पर आएँगे तो तुम्हारे यहाँ निवास करेंगे। वह अपना घर साफ करके जंगल में उनके लिए फल लेने गई और वहाँ से बेर लाई। चूँकि मलहों यानी जंगल के बेर खट्टे होते हैं, इसलिए वह हर एक बेर को चख कर देख लेती। जो बेर मीठा होता उसे राम के लिए टोकरी में रख देती और कड़वा या खट्टा बेर फेंक देती। वापस आकर जब रामचंद्र जी को अपनी कुटिया में जमीन पर ही बैठे देखा तो प्रेम से गदगद होकर मग्न हो गई और जबान बंद हो गई। उस हालत को तुलसीदास जी ने यों वर्णन किया है। प्रेम मगन मुख बचन न आवा, पुनि पुनि पद सरोज सिर नावा। फिर उनके चरण धोकर उनको सुंदर आसन पर बिठाया और उनके आगे वह फल पेश किए जो बड़े प्रेम से रामचंद्र जी ने खाए। तब शबरी बोली कि मैं सबसे नीच जाति की और गवार हूँ। तब रामचंद्र जी ने फरमाया कि हे शबरी, मैं सिर्फ एक ही संबंध जानता हूँ और वह मेरी भक्ति का है। जाति पांति कुल धर्म बढ़ाई, धन बल परिजन गुण चतुराई, भक्तिहीन नर सोही कैसा, बिन जल बारिद देखिए जैसा। यानी जिन लोगों में मेरी भक्ति नहीं, वे चाहे कैसे ही उच्च कुल के हों, सेठ, साहूकार और अक्लमंद हों, वे ऐसे ही हैं जैसे पानी के बिना बादल। तब रामचंद्र जी ने शबरी को नवधा भक्ति का उपदेश देते हुए कहा, हे शबरी, मेरी भक्ति नवधा यानी नौ किस्म की है। पहली भक्ति संतों की संगत, दूसरी भक्ति मेरी कथा वार्ता में प्रेम यानी सत्संग में प्रेम, तीसरी भक्ति गुरु की सेवा, चौथी भक्ति कपट छोड़कर मेरे गुणों पर विचार करना, पांचवी भक्ति भजन यानी शब्द का सुनना, छठी भक्ति दम यानी इंद्रियों को रोकना और शीलवान होना, सातवीं भक्ति सब में सहज देखना यानी जो सब में परमात्मा को देखता है वह किसी का दिल नहीं दुखाएगा, न जीव हत्या करेगा और संतों को मुझसे बड़ा समझना। आठवीं भक्ति जो कुछ मिल जाए उसी में संतोष करना और सपने में भी पराये दोष नहीं देखना। नवीं भक्ति छल कपट छोड़कर सबके साथ सरलता से बर्ताव करना और मेरे भरोसे पर रहकर खुशी और गम से परे हो जाना।
फिर फरमाया कि इस नौ किस्म की भक्ति में से जिस किसी के दिल में एक किस्म की भी भक्ति हो, वह आदमी हो या औरत, मुझे प्रिय है। सूबेदार कप्तान मोती सिंह, जिला कांगड़ा के प्रेमी सत्संगी, कुछ दिन हुए पालमपुर के अस्पताल में चोला छोड़ गए। सरदार राम सिंह चलेट वाले ने सत्संग में उठकर बताया कि मरने से चार दिन पहले कप्तान साहिब ने कह दिया कि हुजूर महाराज जी आ गए हैं। उनके पीछे श्री हुजूर सरदार बहादुर साहिब हैं और मुझे चार दिन के बाद चले जाना है। अतः उसके बाद उनकी सूरत लग गई और चार दिन तक चुपचाप रहकर गुजर गए। भाई शादी मेरे कमरे में ही रहते हैं। परसों दोपहर को जब वे आराम करने के बाद उठे तो मैंने कहा, तुम रोज रूहानी देशों में जाते हो, वहाँ से मेरे लिए कोई चीज भी ले आया करो। उन्होंने जवाब दिया कि चीज तो क्या, कल रात अभ्यास में जब उधर गया तो एक पर्चा आया कि तुमने फलां कर्म किया है, उसका जवाब दो। मैंने कहा, यह कर्म तो हर इंसान से हो जाता है, तुम मुझे माफी दे दो। तो फिर वह पर्चा हटा लिया गया। अब विचार करने की बात है कि जब छोटे छोटे कर्मों का जवाब देना पड़ता है तो हम लोग जिन्होंने बड़े बड़े पाप किए हैं, उनकी मरने के बाद क्या दशा होगी। मौलाना रूम भी कहते हैं, गोयंद जर्रा जर्रा बद ओ नेके खलकरा, आ आफताबे हकना रसानद जजा दरोग। यानी जो यह कहते हैं कि वह सच्चाई का सूरज छोटी से छोटी अच्छाई या बुराई का फल नहीं देता, वे झूठ बोलते हैं। श्री हुजूर सरदार बहादुर साहिब जब से परौर आए हैं, कई दिन हो गए, अपने कमरे से सत्संग करने के सिवाय बाहर नहीं निकलते। दो बार सत्संग और बाकी समय लोगों से मिलते हैं या नाम देते हैं। 18 जून उन्नीस सौ उनचास। आज सारा दिन नाम देते रहेंगे। आज कोई सत्संग नहीं होगा। कल भी नाम दिया और सुबह सत्संग किया। उसके बाद पाँच बजे पालमपुर तशरीफ ले गए, जो यहाँ से आठ मील है। वहाँ क्लब के मैदान में आयोजन हुआ। पहले श्री गुरु ग्रंथ साहिब का शब्द लिया गया, मगर सत्संग के शुरू में जबानी समझाया गया कि संतमत है क्या चीज, जिसका निचोड़ यह है कि जो कारीगरी उस परमात्मा ने इंसान का शरीर बनाने में दिखाई है, वह किसी और जीव में नहीं पाई जाती। शरीर के दो हिस्से हैं, एक आंखों से ऊपर, दूसरा नीचे। निचला हिस्सा दुनियावी कामकाज के लिए दिया है और ऊपर का हिस्सा परमार्थी कार्य यानी भजन सिमरन करके अपने अंदर परमात्मा का साक्षात्कार यानी दर्शन करने के लिए दिया गया है।
वह बिना गुरु के संभव नहीं। इस हिस्से में शब्द गूंज रहा है जिसको पकड़कर सतलोक तक पहुंचा जा सकता है। भोग की रस्म से फारिग होकर हुजूर लाला नथुराम साहेब कृषि विभाग के अफसर की बीमारी का हाल पूछने गए। यह लाला साहेब श्री हुजूर सरदार बहादुर साहेब के साथ लायलपुर में रहे हैं। वहां उनके सत्संग में पाठ किया करते थे। लाला नथुराम ने बताया कि सरदार बहादुर साहेब मुझसे स्वामी जी की वाणी में से आरती पढ़ने की फरमाइश करते थे और जब मैं पढ़ता तो खुद समाधि में चले जाते थे। पालमपुर में चाय के बाग और पानी बहुत है। लाला नथुराम की कोठी के सामने से ठंडे पानी का चश्मा बड़े जोर से बहता है, क्योंकि सिर्फ दो मील परे बर्फानी पहाड़ में से यह पानी आता है। यह पानी इतना ठंडा है कि मुंह धोते समय हाथ सुन्न हो जाते हैं। पालमपुर देखने लायक जगह है, काफी रौनक है और कहते हैं कि सरकार ने यहाँ धातुओं, तेल वगैरह की खोज करने के लिए बाहर से आदमी भेजे हैं जो खोज कर रहे हैं। आशा है कि दस साल तक जिला कांगड़ा की हालत बहुत बदल जाएगी। अब तो इस इलाके के लोग बिल्कुल गरीब हैं। चाय के बाग वाले एक आदमी को एक दिन की मजदूरी आठ आने यानी आज के पचास पैसे और एक औरत को एक दिन की मजदूरी छह आने देते हैं। भाई शादी की कुछ कविताओं पर ध्यान दें। पागी दे कतने दियां गल्लां होंदियां साध दे डेरे, यानी रूह के भजन करने की बातें साधु लोगों की सोहबत में होती हैं। कदे दी जीवनी आंदी सी हुन आ गया नानका मेल, यानी रूह अरसे से इंतजार कर रही थी, अब मिलन की घड़ी यानी मौत आ गई। भोला सिंह फिरदा है एक बछेरा तू कोई तंद पाए, यानी ए भोला सिंह मौत का बछेड़ा फिर रहा है, जल्दी भजन कर ले। हुजरे शाह मुकीम दे एक जट्टी अर्ज करे, पंज सत मਰਨ ਗੁਆਂਢਣਾ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਪ ਚੜੇ, ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਕੁਟੀਆ ਫਕੀਰ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲਾ ਨਾਗ ਲੜੇ, ਕੁੱਤੀ ਮਰੇ ਫਕੀਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਿਆਂ ਨੂੰ ਟੂੰ ਟੂੰ ਕਰੇ, ਗਲੀਆਂ ਹੋਵਨ ਵੇਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਰਾਂਝਾ ਯਾਰ ਫਿਰੇ। 19 जून उन्नीस सौ उनचास। आज इतवार की सुबह को आठ बजे चलकर सरदार बचित्र सिंह साहिब एडीएम की कोठी पर धर्मशाला पहुंच गए। वहां सत्संग के लिए कुछ लोग तो जमा थे, बाकी और आ रहे थे।
कुछ देर आराम करके सत्संग शुरू हुआ। धर्मशाला जिला कांगड़ा का हेडक्वार्टर, जंगलात के डिवीजन का हेडक्वार्टर और सरकारी कॉलेज होने की वजह से बड़ा केंद्र है। यहाँ बहुत से अफसर और उनकी बीवियाँ और उनके साथ और दूसरे लोग सत्संग सुनने आए। पहले तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से गुरु नानक देव जी का शब्द बिख बोहता लादया दिया समुंद मंझार लिया गया कि सब लोग मन की किश्ती में सवार होकर अच्छे और बुरे कर्मों का माल लादकर संसार सागर में बहे जा रहे हैं। जब से यह दुनिया बनी तब से इसी में चक्कर खा रहे हैं, निकलने का रास्ता नहीं मिला। अगर सतगुरु मल्लाह और नाम का जहाज मिल जाता तो पार हो जाते। इस शब्द के बाद स्वामी जी की वाणी में से इसी विषय का शब्द देखो सब जग जात बहा लिया गया। और शाम को श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से राम नाम मन बेदिया अवर की करी विचार लिया गया कि सिवाय नाम के मन को कोई मार नहीं सकता, क्योंकि जो चीज मन से बारीक हो वही मन को चीरेगी। इसमें किसी किस्म की बहस की गुंजाइश नहीं है। उसके बाद इसी विषय का शब्द धुन सुनकर मन समझाई हुजूरी वाणी से लिया गया। इन दोनों सत्संगों के बीच दोपहर के दो बजे मैं और पंद्रह सोलह सत्संगी भागसुनाथ का चश्मा, जो यहाँ से छह सात मील पर है, देखने गए, जो धर्मशाला की ऊंचाई पाँच हजार फुट से एक हजार फुट के करीब ज्यादा ऊंचा है। वहां लोगों के आने जाने के लिए एक लॉरी जाती है। वहां छावनी भी है और लॉरी को छोड़कर एक मील पैदल जाना पड़ता है। भागसुनाथ में काफी लोग नहा रहे थे और पास ही खाना खा रहे थे। पानी की दो टूटी धारें सिंहमुखी सीमेंट की बनी हुई नालियों से निकलकर पहले एक तालाब में पड़ती हैं। यहाँ किसी को नहाने की इजाजत नहीं है, केवल पीने के लिए पानी ले सकते हैं। फिर इस तालाब से शेर के मुंह जैसी दो नालियां एक निचले तालाब में पानी छोड़ती हैं। उस तालाब के आसपास सीमेंट का चौड़ा फर्श है और उस तालाब में लोग नहा सकते हैं। उसके आसपास बरामदा है जिसमें लोग बैठ सकते हैं। एक तरफ औरतों के नहाने के लिए पर्दा बना हुआ है। धर्मशाला से उसी रात परोर गए। 20 जून उन्नीस सौ उनचास सुबह वहां से रवाना होकर साढ़े ग्यारह बजे पठानकोट पहुंचे। वहां रेलवे स्टेशन के पास एक कोठी के आंगन में लोग जमा थे। गर्मी बहुत थी, मगर सत्संग देना पड़ा। वहां से चलकर गुरदासपुर से नहर की पटरी के रास्ते रैया होते हुए शाम के चार बजे डेरा आ गए।
26 जून उन्नीस सौ उनचास। आज मासिक सत्संग सुबह सवा आठ बजे शुरू हुआ। हाजिरी काफ़ी थी, मगर इतनी ना थी जितनी मई में थी। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से शब्द सच कहो सचै कर रहना लिया गया और स्वामी जी की वाणी में से सूरत की आज लगा दे तारी लिया गया। 30 जून उन्नीस सौ उनचास। सुबह नौ बजे कार से चलकर कपूरथला डॉक्टर ईशर सिंह साहिब की सुपुत्री के शुभ विवाह में शामिल हुए। वहाँ हमारे जाने से पहले श्री गुरु ग्रंथ साहिब का प्रकाश हो रहा था। रागी राग अलाप रहे थे। दूल्हा श्री गुरु ग्रंथ साहिब के थड़े के सामने दरी पर विराजमान था। दुल्हन भी लाई गई और अच्छे वस्त्र पहने एक भाई जी ने लड़की, लड़के और उनके माता पिता को खड़ा करके बिना विघ्न विवाह कार्य की समाप्ति के लिए अरदास की। फिर सबको बिठाकर भाई जी ने गुरु अर्जन साहिब की वाणी में से जिन तुम भेजे तिने बुलाए, सुख सहज सेती घर आओ वाणी पड़ी। गुरु साहिब तो फरमा रहे हैं कि जिस खुदा ने तुमको इस दुनिया में भेजा है, उसने तुमको अब वापस बुलाया है। आओ मेरे साथ, मैं तुमको वहाँ ले चलूँ। इस शब्द को शादी के शुरू में पढ़ने की वजह मेरी समझ से बाहर है। फिर रागी लोगों ने मंगल वाणी पढ़ी, कीता लोड़िए कम सो हर पे आखिए। यह तो बिल्कुल मौके के मुताबिक था कि जिस काम को शुरू करना हो, ईश्वर के आगे उसकी कामयाबी के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। यह शब्द बड़ा मनोहर और राग आनंददायक था, मगर रागियों की तर्ज में ये बातें ना पाई गईं। इसके बाद भाई जी के हुक्म से दूल्हे के दुपट्टे का एक सिरा लड़की के हाथ में दिया गया, जिसको पंजाबी में गठजोड़ भी कहते हैं, और रागियों ने यह शब्द पढ़ा, पल्ले तैडे लागी, जो मौके के मुताबिक था। इसके बाद गुरु रामदास जी की वाणी में से चार लावें पढ़ी गई, जिसका मतलब तो यह है कि पहले ईश्वर ने वेद वगैरह रचकर दुनिया को प्रवृत्ति मार्ग यानी कर्म का मार्ग बताया और पाप पुण्य बताए और कहा कि धर्म पर चलो। फिर दूसरी लाव में सदगुरु मिल गए, अनहद शब्द का पता चला। तीसरी लाव में वैराग्य की बात की गई, चौथी में परमात्मा की प्राप्ति। इसके बाद रागियों ने व्याह होया मेरे बाबुला गाया, जिसका मतलब तो आत्मा और शब्द के विवाह से था। फिर रागियों ने पूरी आसा जी मनसा मेरे राम गाया। फिर उन्होंने गाया जोड़ी जुग चार जीवे। अंत में अरदास की गई।